नमस्कार, आप देख रहे हैं aajtak, आपके साथ मैं हूं Anjana Om Kashyap. मुसीबत की घड़ी है बॉलीवुड के लिए। एनसीबी ने बॉलीवुड की डी कंपनी, ड्रग्स कंपनी पर शिकंजा कस दिया है। सुशांत सिंह राजपूत केस के ड्रग एंगल पर पड़ताल में अब तक जो सबूत सामने आए हैं उनके आधार पर एनसीबी ने चार बड़ी अभिनेत्रियों समेत सात लोगों को समन जारी कर दिया है। बॉलीवुड ड्रग्स गैंग पर सबसे बड़ी खबर आप देख रहे हैं, दीपिका पादुकोण का नाम, दीपिका की manager Karishma Prakash, fashion designer Simone Khambatta, Sara Ali Khan, Shraddha Kapoor, ये सभी नाम और इन सभी को अब समन भेजा गया। इस बीच आपको बता दें, गोवा में फिल्म की शूटिंग कर रही हैं दीपिका पादुकोण और माना जा रहा है कि अब वो लौट जाएंगी क्योंकि मुंबई में अब वो अपनी पूरी लीगल टीम के साथ बैठकर क्या आगे करना है इस पर बातचीत कर सकते हैं। तो ये है वो नामचीन चेहरे, दीपिका पादुकोण सबसे पहले जिनका नाम आप देख रहे हैं और उसके बाद से श्रद्धा कपूर, सारा अली खान, रकुलप्रीत सिंह, सिमोन खंबाटा फैशन डिजाइनर हैं। इन सभी को एनसीबी का समन चला गया है। इसकी गंभीरता को समझिए, ये बॉलीवुड के ऐसे टॉप एक्टर्स हैं जिन तक एनसीबी ड्रग्स के मामले में अब समन देकर, अब वो तस्वीर भी दूर नहीं है जब ठीक एक दिन बाद आप देखेंगे कि पच्चीस सितंबर को एनसीबी के दफ्तर पर पहुंचेगी दीपिका पादुकोण सवालों का जवाब देने के लिए। आइए आपको सीधे लिए चलते हैं, हमारे सहयोगी अरविंद ओझा हमारे साथ जुड़ रहे हैं इसी खबर पर। अरविंद, एक दिन बाद एक दिन बाद एनसीबी के दफ्तर, एनसीबी के अधिकारियों के सवालों का जवाब झेलने के लिए दीपिका पादुकोण को पहुंचना होगा और अपनी तरफ से पूरी सफाई देनी होगी। समझाना पड़ेगा कि दो हज़ार सत्रह का ये ड्रग्स पर व्हाट्सएप चैट माल क्या है से लेकर गांजा तक पहुंचता हुआ आखिर क्या था। और याद रखिए, इससे पहले जया साहा से भी जो कि कौन कंपनी में है, उनसे लंबी पूछताछ एनसीबी ने की है। तो क्या कुछ एनसीबी को जया साहा के जरिए और हाथ लगा है, इस सब पर नजर रहेगी। बॉलीवुड की जो अब ड्रग्स कंपनी है उस पर यह एनसीबी का धावा है। अरविंद ओझा, एक दिन बाद एनसीबी दफ्तर दीपिका पादुकोण के जाती हुई तस्वीरें बाहर आएंगी। इसका मतलब देश में न जाने कितने लोग अपनी तरीके से समझने की कोशिश कर रहे होंगे। टॉप एक्ट्रेस ड्रग्स के मामले में एनसीबी की पूछताछ का सामना करेंगी और जया साहा से ऐसी तमाम अन्य बातें भी पता चली होंगी जिसकी वजह से एक पुख्ता केस बनाकर एनसीबी उनको समन भेजा है।
देखिए अंजना, आपको याद होगा इसी आज तक पर मैंने कहा था दो दिन पहले कि आपको यकीन नहीं होगा कि वो बड़े बड़े चेहरे नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के चक्कर लगाते आपको दिख जाए तो हैरत नहीं होगी। और आ, आज तक की जो खबर है उस पर मोहर लगी है। दीपिका पादुकोण, सारा अली खान, श्रद्धा कपूर, ये तीन बड़ी अभिनेत्रियां हैं जिनको सम्मन भेजा गया। लेकिन दीपिका के लिए सामने सामने जो सबसे बड़ी मुश्किल होगी आ, आ, अंजना, वो ये होगी कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की टीम करिश्मा के साथ उनको पूछताछ करेगी। पच्चीस तारीख को जब समन किया गया है तो दीपिका पादुकोण को भी किया गया है और करिश्मा को भी किया गया है, जो क्वाम कंपनी के मैनेजर हैं। इन्हीं दोनों के बीच वो माल वाला माल है क्या, ड्रग्स वाला जो चैट था वो था। तो जब नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की टीम दोनों को सामने बिठाकर वो चैट रखेगी तब देखना दिलचस्प होगा कि दीपिका पादुकोण क्या जवाब देती है। उसके अलावा पहले से ग्राउंड वर्क तैयार करके रखा हुआ है नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने। तो दीपिका पादुकोण के सामने बहुत बड़ी मुश्किल है क्योंकि ड्रग्स का जो चैट है वो उनके सामने होगा। करिश्मा को सामने बिठाकर पूछा जाएगा कि क्या आपने दीपिका पादुकोण को ये ड्रग्स मुहैया कराया, ड्रग्स मुहैया कराया था तो आपने किससे ड्रग्स ली थी, उसका जवाब दीजिए। तो इस तरह के कई जो कड़े सवाल हैं उनका जवाब देना होगा और दोनों को आमने सामने बिठाकर जब वो ड्रग्स चैट जो आज तक के पास मौजूद है वो दिखाया जाएगा तो बहुत मुमकिन है कि बोलती बंद हो जाए। लेकिन इसके अलावा श्रद्धा कपूर, उनका भी ड्रग्स चैट है जया शाह के साथ। जया शाह ने तो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के सामने सड़सठ एन डी पी एस एक्ट में कबूल लिया है कि श्रद्धा कपूर को उन्होंने सी बी डी ऑयल मुहैया कराया था। तो ऐसे में जब श्रद्धा कपूर के सामने वो व्हाट्सएप चैट रखा जाएगा।
अरविंद, दुर्भाग्य ही है, जीवन में फिल्में, इतनी शोहरत, इतनी लोगों की दुआएं और इन सब के बीच यही कर रहे थे क्या? ये सवाल अब धीरे धीरे और बढ़ता चला जा रहा है। आप बने रहिए हमारे साथ। अरविंद ओझा हमारे सहयोगी हमारे साथ बने हुए हैं और विद्या हमारे साथ भी मुंबई से बनी हुई है। दीपिका पादुकोण के घर के बाहर से अशोक सिंघल हमारे साथ गोवा से बने हुए हैं। इन सब के पास चलेंगे, लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट दिखाते हैं। एन सी बी ने दीपिका पादुकोण, श्रद्धा कपूर, सारा अली खान, रकुलप्रीत समेत जिन सात लोगों को समन जारी किया है उनके लिए पूछताछ की तारीख भी जारी कर दी गई है, वक्त भी मुकर्रर कर दिया गया है। एन सी बी ने पूछताछ से पहले इन सभी अभिनेत्रियों के खिलाफ काफी सबूत इकट्ठा किए हैं। हम आपको बता रहे हैं कि इन अभिनेत्रियों के खिलाफ कौन कौन से सबूत एन सी बी को मिले हैं। ये रिपोर्ट देखिए।
करोड़ों दिलों पर अपनी अदाओं का जादू चलाने वाली बॉलीवुड की ये हुस्न परियां तो खुद ड्रग्स की शौकीन निकली। दीपिका पादुकोण हो या श्रद्धा कपूर, सारा अली खान हो या रकुल प्रीत सिंह, इन सभी अभिनेत्रियों के खिलाफ एन सी बी को पुख्ता सबूत मिल चुके हैं और इन सबको एन सी बी ने समन भेज दिया है। पूछताछ का शेड्यूल भी तय हो चुका है। अभिनेत्री रकुल प्रीत सिंह को एन सी बी ने कल पूछताछ के लिए बुलाया है। फैशन डिजाइनर सिमोन खंबाटा और श्रुति मोदी को भी कल एन सी बी ने पूछताछ के लिए तलब किया है। एन सी बी ने पच्चीस सितंबर को दीपिका पादुकोण को पूछताछ के लिए बुलाया है। सारा अली खान और श्रद्धा कपूर को एन सी बी ने छब्बीस सितंबर को तलब किया है।
कुछ लोगों को हमने as part of investigation summon issue किए हैं। They are expected to join the investigation in next few days. उनको सूचित कर दिया गया है। गवर्नमेंट के लेड डाउन प्रोसीजर, उसको हम फॉलो करते हैं।
हम आपको बता दें कि इन सभी अभिनेत्रियों पर किस वजह से एनसीबी का शिकंजा कसा है और कौन कौन से वो सबूत हैं जिनकी बिसात पर इन अभिनेत्रियों पर गिरफ्तारी की तलवार भी लटकी हुई है। सबसे पहले दीपिका पादुकोण की बात। दीपिका और क्वान कंपनी की मैनेजर करिश्मा प्रकाश की चैट एनसीबी के हाथ लगी है। अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार सत्रह को दीपिका और करिश्मा ने ड्रग को लेकर चैट की थी। इस चैट में वीड और गांजे को लेकर बातें हुई। चैट में दीपिका हैश की मांग कर रही हैं। चैट में कोको क्लब की पार्टी का जिक्र है। एनसीबी के पास अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार सत्रह की दीपिका की तस्वीर है जो कोको क्लब के बाहर ली गई थी। जया साहा से भी दीपिका पादुकोण को लेकर एनसीबी ने पूछताछ की है।
aajtak के हाथ लगी है दीपिका पादुकोण की उस कोको क्लब की तस्वीरें, जिस कोको क्लब के लिए दीपिका पादुकोण क्वान कंपनी की मैनेजर करिश्मा से ड्रग्स मांग रही थी। ड्रग्स चैट में दीपिका पादुकोण करिश्मा से कोको क्लब में होने वाली पार्टी के लिए ड्रग्स को लेकर बातचीत कर रही थी, जिसमें माल के बारे में बातचीत की जा रही थी। इसी ड्रग्स चैट के बाद Deepika Padukone narcotics control bureau के रडार पर हैं, लेकिन फिलहाल नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो करिश्मा से बातचीत करना चाहती है।
बॉलीवुड में ड्रग्स की लेडीज गैंग में दूसरा बड़ा नाम है श्रद्धा कपूर का। श्रद्धा कपूर के ड्रग कनेक्शन को लेकर एनसीबी के पास एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तीन सबूत मिल गए हैं। पहला तो जया साहा के बयान से श्रद्धा के ड्रग लेने की तस्दीक हो रही है। दूसरा, रिया चक्रवर्ती ने भी एनसीबी से पूछताछ में श्रद्धा कपूर का नाम लिया था। और तीसरा है पावना डैम के बोटमैन का बयान। इसके अलावा एनसीबी श्रद्धा कपूर के ड्रग कनेक्शन का पता लगाने के लिए शोविक और दीपेश को रिमांड पर लेकर उनके बयान रिकॉर्ड करने वाला है। सारा अली खान भी अब बॉलीवुड के ड्रग कनेक्शन में फंस चुकी हैं। एनसीबी के पास सारा अली खान के ड्रग सेवन को लेकर भी तमाम सबूत मौजूद हैं। रिया चक्रवर्ती ने सारा अली खान का नाम एनसीबी के सामने लिया था। रिया ने बताया था कि सारा अली खान ने सुशांत के साथ केदारनाथ फिल्म के शूट पर वीड का सेवन किया था। यही नहीं, पावना डैम के बोटमैन ने भी अपने बयान में कहा कि सारा अली खान सुशांत के फार्म हाउस पर चार पांच बार जा चुकी हैं। सारा अली खान सुशांत के साथ आइलैंड वाली ड्रग पार्टी में भी जा चुकी हैं। इसके अलावा बॉलीवुड में ड्रग कनेक्शन का चौथा बड़ा नाम है रकुल प्रीत सिंह। रकुल प्रीत सिंह का नाम भी एनसीबी के सामने रिया चक्रवर्ती ने लिया था। रिया चक्रवर्ती और रकुल प्रीत सिंह में अच्छी दोस्ती थी। एनसीबी ने इन सभी अभिनेत्रियों के साथ साथ fashion designer Simone Khambata, Kwan company की मैनेजर करिश्मा प्रकाश और श्रुति मोदी को भी समन भेजा है। अब देखिए ये सातों एनसीबी को क्या बताती हैं। आगे आगे देखिए होता है क्या। गोवा में अशोक सिंघल के साथ अरविंद ओझा, मुंबई, aajtak.
ड्रग्स का मामला होता ही ऐसा है, एक बार उलझते हैं तो एनसीबी का बुलावा भी आ जाता है। अब इस पर कंगना रनौत ट्वीट कर रही हैं, आखिरकार पहली बार बॉलीवुड माफिया को लग रहा है कि सुशांत नहीं मारा गया होता और कंगना को परेशान नहीं किया गया होता। पहली बार उन्हें अपनी क्रूरता और चुप्पी पर अफसोस हो रहा है। पहली बार वो प्रार्थना कर रहे हैं कि वे वक्त को मोड़ पाते और हमें वापस ला सकते। मुनीष पांडे हमारे सहयोगी इसी खबर पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। कंगना रनौत ने इधर अलग तरीके से मोर्चा संभाला हुआ है, लेकिन आप देखिए हमारे तमाम सहयोगी गोवा से हमारे साथ अशोक सिंघल जुड़ गए हैं, जहां पर दीपिका पादुकोण फिल्म की शूटिंग कर रही है। मुनीष पांडे हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो लगातार एनसीबी, सीबीआई, ईडी सबकी खबरों को कवर कर रहे हैं। हमारे साथ सौरभ वक्तानिया हमारे सहयोगी हैं, मुस्तफा शेख हैं, विद्या हैं और अरविंद ओझा, जो लगातार एनसीबी की हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंचा रहे हैं। लेकिन मुनीष, आपके पास जल्दी से एक बार आते हुए, मामला तो अब बिगड़ गया है और इतना तय है कि एनसीबी के पास तमाम ऐसी बातें हैं जिनसे घिरने के बाद इन सभी के लिए सब कुछ एक्सप्लेन कर पाना और कानून के आगे के कोर्स से बच पाना बहुत मुश्किल लग रहा है। क्या हो सकता है, क्या हो सकता है? अभी तक जितनी जानकारी है उसके बिना पर दीपिका पादुकोण के साथ क्या हो सकता है मुनीष?
जी देखिए अंजना, ये सवाल जो है सबके मन में है, लाखों करोड़ों दीपिका के फैन हैं और किसी को अंदाजा नहीं था कि इस तरह से ड्रग्स के मकड़ जाल में दीपिका पादुकोण खुद फंस जाएंगी, जो कि सब उसके पहले कुछ सालों पहले तक डिप्रेशन की बात किया करती थी। अब कहीं ना कहीं एनसीबी जो है शुरुआत में भले से ऐसा लग रहा था कि सिर्फ व्हाट्सएप चैट के ऊपर कितना बड़ा किसी का केस बन सकता है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ व्हाट्सएप चैट नहीं थे। जया शाह से भी जब पूछताछ हुई तो उनसे पूछा गया कि करिश्मा जो आप ही की एम्प्लॉय है, आपको पता था कि वो टैलेंट मैनेजमेंट के नाम पर ड्रग्स मैनेजमेंट भी करवा रही थी, ड्रग्स मुहैया करा रही थी। आपका काम तो था कि टैलेंट को निखारना, लेकिन आप लोग तो कोई और सर्विस में लगे थे, पिज्जा की तरह आप ड्रग्स की डिलीवरी करा रहे थे। तो ये सारे सवाल जया शाह से पूछे गए और यही इसी वजह से सबसे पहले जब पूछताछ होगी तो करिश्मा से होगी, क्योंकि करिश्मा से पूछा जाएगा कि क्या आप इस व्हाट्सएप चैट को एक्नॉलेज करती हैं कि नहीं करती हैं, उसके बाद क्या आपने उस दिन ड्रग्स मुहैया कराया था या नहीं कराया था, फिर आएगा दीपिका का नाम। तो कहीं ना कहीं दीपिका का नाम आने के बाद में ये बात तो साफ हो गया है कि बड़ी बड़ी जो मछलियां हैं उन तक भी एनसीबी का रडार रहेगा। लेकिन आपने पूछा कि क्या उनकी मुश्किल हो सकती है, तो देखिए जो रिया चक्रवर्ती वाला केस था उससे एक बात साफ हो गई थी, अगर आपने व्हाट्सएप चैट किया हुआ है जो कि आपके फोन से रिकवर किया गया है, तो कम से कम आप उसे झुठला नहीं सकते एजेंसियों के सामने कि ये तो मैंने चैट ही नहीं किया हुआ। सबसे पहली बात ये। दूसरी बात ये कि अगर आपने ड्रग्स के बारे में बात की है और उसके पहले अगर करिश्मा इस बारे में तस्दीक कर देते हैं कि हाँ ड्रग्स दिया गया था, उसमें अमित नाम का जो शख्स है उससे भी पूछताछ होगी, अगर वो बोल देता है कि उसने ड्रग्स मुहैया कराई थी तो ये वही केस बनता है जो कि रिया चक्रवर्ती या फिर बाकी लोगों पर केस बना हुआ था।
जी बिल्कुल, हाँ
तो काफी संभावना है कि इसमें अगर ये बात साबित होती है कि उन्होंने ड्रग्स को प्रोक्योर किया हुआ था तो बात काफी आगे तक बढ़ेगी, मुश्किलें बढ़ सकती हैं, गिरफ्तारी भी हो सकती है। वो तो सब एनसीबी जितने सबूत इकट्ठा कर पाएगी उसके बाद ही आ, साफ हो पाएगा। अंजना।
मुनीष पांडे, आप बने रहिए हमारे साथ। अशोक सिंघल, मैं इसके बाद फौरन आपके पास आऊंगी, लेकिन एक रिपोर्ट जल्दी से अपने दर्शकों को दिखाते हैं। अशोक सिंघल गोवा में मौजूद है और गोवा में ही अभी दीपिका पादुकोण है। बताया जा रहा है कल आ सकती हैं। बॉलीवुड के ड्रग्स कंपनी में सबसे बड़ा नाम जो सामने आया है वो दीपिका पादुकोण का ही है। दीपिका के खिलाफ एनसीबी को तीन साल पुराना चैट मिला जिसमें वो ड्रग की बात कर रही हैं, माल का जिक्र हो रहा है, गोवा में है। ये रिपोर्ट देखिए, फिर अशोक के पास।
कोण को एनसीबी दीपिका ने की हैश की डिमांड। अब आखिर कहां है बॉलीवुड की number one heroine Deepika Padukone? Drugs लेने पर दीपिका पादुकोण के पास कोई जवाब है? जैसे ही दीपिका पादुकोण की ड्रग्स चैट का खुलासा हुआ, हर कोई ताज्जुब कर रहा है। बॉलीवुड में सफेद जहर इस कदर फैला हुआ है। दीपिका और उनकी मैनेजर करिश्मा प्रकाश की ड्रग्स चैट ने बॉलीवुड के सारे पर्दे उघाड़ दिए हैं। बॉलीवुड में ड्रग्स की लीला कितने धड़ल्ले से, बॉलीवुड में कौन कौन कितना बड़ा नशेड़ी है, ये जानने के लिए नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो सवालों की लिस्ट लेकर घूम रही है। एनसीबी का सबसे पहला टारगेट है दीपिका पादुकोण और उनकी मैनेजर करिश्मा प्रकाश। दोनों को एनसीबी ने समन भेज दिया है, लेकिन जिस ड्रग्स चैट को लेकर दीपिका पादुकोण को समन भेजा गया है, पहले आपको वो चैट दिखाते हैं।
तुम्हारे पास माल है?
हाँ, लेकिन घर पर, मैं बांद्रा में हूँ। अगर तुम कहो तो मैं अमित से भिजवा सकती हूँ।
Yes please.
Amit के पास है, वो लेकर जा रहा है।
हैश है ना, गांजा नहीं?
हाँ, हैश है। तुम कितने बजे तक कोको आ रही हो?
साढ़े ग्यारह या बारह बजे। शैल वहां कब तक है?
मुझे लगता है कि उसने साढ़े ग्यारह कहा था, क्योंकि उसे बारह बजे तक दूसरी जगह।
एनसीबी ने दीपिका पादुकोण को हाजिर होने के लिए कह दिया है। हम आपको बता दें कि दीपिका पादुकोण और उनकी मैनेजर करिश्मा दोनों गोवा में हैं। दीपिका गोवा में अपनी अगली फिल्म की शूटिंग कर रही हैं। पिछले सप्ताह ही फिल्म के क्रू गोवा के लिए रवाना हुए थे।
जहां तक दीपिका पादुकोण की बात है, दीपिका पादुकोण पिछले कई दिनों से शकुन बत्रा की एक फिल्म की शूटिंग कर रही थी और आज सुबह भी यहीं पे बीच के किनारे उन्होंने शूटिंग की, जहां मैं खड़ा हूं यहीं थोड़ी दूरी पे उन्होंने शूटिंग किया था, लेकिन भारी बरसात के चलते वो आई और अब जैसे ही सम्मन की जानकारी उनको मिली, खासी परेशान है वो, तुरंत उन्होंने अपने जो कानूनी सलाहकार हैं उनसे संपर्क साधा है।
दीपिका पादुकोण ये ड्रग्स अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार सत्रह को हुई कोको पार्टी के लिए मंगवा रही थी और अब उस कोको पार्टी की तस्वीरें भी सामने आ चुकी हैं। फिल्म पद्मावत की शूटिंग खत्म होने के बाद दीपिका इस पार्टी में पहुंची थी। ऐसे में फिल्म पद्मावत का तगड़ा विरोध करने वाली करनी सेना ने फिर से दीपिका पर तलवार तान दी है।
जो सरेआम जे एन यू के देश के टुकड़े टुकड़े गैंग का समर्थन करने वाले लोग हों। अरे जे एन यू के अंदर भी ये दीपिका पादुकोण नशा करके गई थी, आप जांच करा लें ये कहाँ रही, किसके साथ मिली, किस किस से मिली दिल्ली के अंदर, और किस प्रकार से इन्होंने उस टुकड़े टुकड़े गैंग के गैंग का समर्थन किया जे एन यू के अंदर जाकर। मैं उनकी गिरफ्तारी की मांग।
दीपिका ने बाईस साल की उम्र में बॉलीवुड में एंट्री की थी और आते ही वो फिल्म इंडस्ट्री में कामयाबी की गारंटी बन गई। सवाल ये है कि दीपिका एक चुटकी ड्रग्स की इतनी दीप, क्या डिप्रेशन का शिकार होने के बाद दीपिका पादुकोण ड्रग्स लेने लगी? क्या डिप्रेशन के दौरान ही दीपिका क्वान की मैनेजर करिश्मा के संपर्क में आई? क्या करिश्मा से डिप्रेशन की बात करते करते वो ड्रग्स की दुनिया में उतर गई? क्या दीपिका को ड्रग्स का चस्का बॉलीवुड की पार्टियों से लगा? हम आपको बता दें कि दीपिका पादुकोण ने खुद खुलासा किया था कि वो एंजाइटी और डिप्रेशन का शिकार हो गई थी।
fifteenth February two thousand fourteen, I vividly remember waking up with a hollow feeling in my stomach. I felt empty and directionless. I'd become irritable, and for someone who loves to multitask, making decisions suddenly felt like a burden. I would cry endlessly. Waking up every morning had become a struggle. I was exhausted, and I often thought of giving up. My mother, who recognized that something was amiss, insisted I seek professional help. Subsequently,
Bollywood में कंबल ओढ़कर घी पीने का पुराना रिवाज रहा है, मगर अब कंबल के नीचे छुपे नशेड़ियों की धड़कन कुछ यूं बढ़ी है कि जाने कब कहां से किसकी पूछताछ में किसका नाम सामने आ जाए और एक ही झटके में किस्मत फाइव स्टार जिंदगी से उठाकर जेल की चार दीवारी के अंदर पटक दे। गोवा से अशोक सिंघल और मुंबई से अरविंद ओझा के साथ आज तक।
आइए आपको सीधे लिए चलते हैं। अब हमारे सहयोगी अशोक सिंघल गोवा पहुंचे हुए हैं और गोवा से वो लगातार अब दीपिका पादुकोण की खबर पर हमारे साथ चर्चा कर रहे हैं। खबर आ रही है अशोक की वो मुंबई के लिए रवाना हो रही है, लेकिन हमने दीपिका पादुकोण के पूरी फिल्मी सफर को दिखाया है। उन्होंने Prakash Padukone ace badminton player की बेटी हैं, उन्होंने अपनी एक जगह बनाई। बाईस साल की उम्र में बॉलीवुड में आई थी, कई सारी फिल्में की, पीरियड फिल्में की, सिनेमा के साथ उनकी अलग धमक पहचान बनी। अभी तक विवाद था जे एन यू को लेकर, अलग अलग विवाद था, लेकिन ड्रग्स का तो दाग होता है और इससे निकल पाना, तमाम बातों का जवाब देना, एक्सप्लेन कर पाना मुश्किल दिखाई देता है।
बिल्कुल अंजना, इस वक्त मैं इसी होटल जिसमें रुकी हुई है दीपिका पादुकोण, अपने कमरे में है वो इस वक्त, परेशान है बिल्कुल, जब से सम्मन की जानकारी मिली उनको, और उनके परिवार से और कानूनी जो टीम है उनकी लीगल टीम उनसे बात कर रही है लगातार। और मैं एक चीज और आपको बताना चाहता हूँ, अभी तक कोई चार्टर्ड फ्लाइट बुक नहीं हुई है उनकी। हालांकि आधा घंटा एक घंटे के नोटिस पे क्लियरेंस मिल जाता है, लेकिन अभी कोई रेगुलर फ्लाइट भी नहीं है मुंबई की। सुबह आठ बजे के आसपास एक फ्लाइट है मुंबई की और उसके बाद दिन भर फ्लाइटें रहेंगी, लेकिन अभी तक लग नहीं रहा कि वो जाएंगी, लेकिन जाना पड़ेगा उनको क्योंकि पच्चीस तारीख को एन सी बी के सामने पेश होना है और वो जाएंगी। आज रात को भी निकलने का खबरें थी कि आज रात को निकल सकती हैं, लेकिन अभी तक चार्टर्ड फ्लाइट बुक नहीं हुई है, करवाई जा सकती है, लेकिन कल तो उनको हर हालत में मुंबई पहुंचना होगा। लीगल टीम से बात करनी पड़ेगी, तैयारी करनी पड़ेगी, एन सी बी के लोगों से क्या सवाल होंगे उनका क्या जवाब देना पड़ेगा, जो चैट आई सामने उसके बारे में क्या डिफेंस है उनके पास, ये तमाम सवाल होंगे अंजना। लेकिन अब आगे की वो शूटिंग तो नहीं कर पाएंगी जब तक ये चीजों से साफ नहीं निकलेंगी। तो लगातार परिवार के संपर्क में है, अपने कमरे में बंद है, मीडिया से बात नहीं कर रही है, लगातार मीडिया उनको चेज कर रहा है, मीडिया से बच रही हैं। तमाम लोगों को बोल दिया गया कि मीडिया आसपास नहीं आना चाहिए, कोई सवाल पूछे उसका जवाब नहीं देना चाहती हैं। तो ये तमाम चीजें हैं अंजना। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि जब दीपिका पादुकोण और करिश्मा को साथ साथ सामने सामने बिठाएंगे तो उस चैट का तो जिक्र होगा, बाकी चीजों के बारे में भी जानकारी ली जाएगी। क्या सिर्फ दीपिका पादुकोण ने ही करिश्मा से ये ये मंगवाई थी ड्रग्स, क्या और लोगों के लिए भी मंगवाती थी? तमाम सवाल एन सी बी पूछेगी। कौन कौन सितारे इनके संपर्क में थे, क्या करिश्मा के थ्रू क्या और भी इंडस्ट्री के लोग उनसे ड्रग मंगवाते थे, क्या दीपिका पादुकोण खुद लेती थी या किसी और को भी देती थी? ये तमाम सवाल एन सी बी ने तैयार किए होंगे दीपिका पादुकोण से पूछने के लिए। क्या और भी चेहरे इंडस्ट्री के सामने आएंगे? तो ये तमाम चीजें होगी। लेकिन ये मामला संसद से सड़क तक अब इतना उछला है। संसद में रवि किशन ने शुरुआत की, संसद के दोनों सदनों में यह मुद्दा उठा, बॉलीवुड बढ़ चुका है इस पूरे मुद्दे को लेकर के। कंगना रनौत लगातार टारगेट कर रही है दीपिका पादुकोण को लेकर के। कंगना ने पहले भी सवाल उठाए थे बॉलीवुड में ड्रग को लेकर के, लेकिन दीपिका पादुकोण ने अपने डिप्रेशन और एंजाइटी की बात तो की थी, लेकिन यह नहीं कहा कि क्या वो एंजाइटी और ड्रग ड्रग के माध्यम से खत्म की थी, ड्रग लेकर के खत्म की थी डिप्रेशन। ये तमाम सवाल पूछे जाएंगे। क्या ड्रग उसी वक्त ली थी या उसके बाद भी ले रही है? इन तमाम सवालों का जवाब दीपिका पादुकोण को देना पड़ेगा। लेकिन इतना ही इतना आसान नहीं है अंजना, चीजें आगे भी खुल सकती हैं, क्योंकि एक रिया चक्रवर्ती के बाद से चीजें कितनी फैलती जा रही हैं, क्या बॉलीवुड में और भी नाम सामने आएंगे? ये तमाम चीजें अभी आनी बाकी हैं। एन सी बी लगातार लोगों से बातचीत करेगी, श्रद्धा कपूर से बात करेगी, स, स, आ, और लोगों से बात करेगी, तो ये सारा अली खान से बात करेगी। अंजना, तो उन लोगों से क्या क्या नाम सामने आएंगे, किन किन लोगों के साथ वो पार्टियां करते रहे, कौन कौन लोग ड्रग लेते ड्रग्स लेते रहे, ये तमाम चीजें आनी बाकी हैं।
हम्म
लेकिन दीपिका पादुकोण के लिए अंजना आज की रात बहुत मुश्किल वाली होगी। अगर वो गोवा में रुकती हैं, नींद आना बहुत मुश्किल होगा, एक एक पल उनके लिए भारी होगा। वो जल्दी से जल्दी मुंबई जाना चाहती है और एन सी बी के सवालों की तैयारी करना चाहती है। अंजना।
अशोक सिंघल गोवा से हमारे सहयोगी, ऐसे ही हमारे तमाम सहयोगी अलग अलग जगहों से है। एक एक रिपोर्ट हम आपको दिखा रहे हैं। आइए अब आपको दिखाते हैं कैसे बॉलीवुड में ड्रग्स को लेकर यह पूरा मामला आगे बढ़ता रहा है। जी हां, एनसीबी के शिकंजे में सबसे चौंकाने वाला नाम श्रद्धा कपूर का है। एनसीबी को पता चला है कि श्रद्धा कपूर सुशांत के साथ आइलैंड पर ड्रग वाली पार्टी में गई थी। यही नहीं, एनसीबी के हाथ श्रद्धा और जया साहा का चैट भी है, ड्रग चैट।
बॉलीवुड में नई पीढ़ी की सबसे कामयाब अभिनेत्रियों में से एक श्रद्धा कपूर के अब ड्रग्स वाले राज एक एक करके खुलने लगे। तैंतीस साल की उम्र में कामयाबी के मुकाम पर पहुंची श्रद्धा कपूर के ड्रग्स कनेक्शन में ताजा राज खोला है जया साहा ने। रिया चक्रवर्ती और सुशांत सिंह राजपूत की पूर्व मैनेजर जया साहा ने एनसीबी में श्रद्धा कपूर के ड्रग्स लेने की बात कबूल की है। एनसीबी के हाथ जया और श्रद्धा कपूर की चैट लगी है जिसमें ड्रग की बात हो रही है। इस चैट में जया साहा कहती है,
जब तुम नीचे आ जाओ तो कॉल करो, मैं नीचे आ जाऊंगी। हेलो, मैं आज सीबीडी ऑयल डिनर के साथ भेज रही हूँ। इसके लिए धन्यवाद।
जया इसके जवाब में स्माइली भेजती है।
सुनो, मैं फिर भी एस एल वी से मिलना चाहती हूँ।
क्वान कंपनी की जया साहा से लगातार दो दिन तक नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने पूछताछ की है। तीसरे दिन भी पूछताछ जारी रहेगी। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के सूत्रों के मुताबिक जया साहा से दो दिनों की पूछताछ में श्रद्धा कपूर का ड्रग्स वाला वो चैट दिखाया गया। जया साहा ने स्वीकार किया कि श्रद्धा कपूर को उन्होंने सीबीडी ऑयल भिजवाया था। जया साहा ने यह भी स्वीकार किया कि बॉलीवुड के प्रोड्यूसर मधु मंटीना वर्मा को भी उन्होंने सीबीडी ऑयल मुहैया कराया था। इसके अलावा रिया चक्रवर्ती को भी सीबीडी ऑयल मुहैया करवाया था।
एनसीबी ने इस चैट के सामने आने के बाद जया साहा से पूछताछ की तो उन्होंने श्रद्धा को ड्रग सप्लाई की बात कबूल कर ली। जया साहा ने कबूल किया कि उसने श्रद्धा को सीबीडी ऑयल मुहैया करवाया था। साहा ने एनसीबी को बताया कि उसने श्रद्धा कपूर के लिए ऑनलाइन ऑर्डर कर सीबीडी ऑयल का इंतजाम किया था। जया साहा ने अभिनेत्री नम्रता शिरोडकर से हुई चैट भी कबूल कर ली। जया साहा ने कबूल किया कि वो सुशांत सिंह राजपूत और रिया चक्रवर्ती के लिए भी सीबीडी ऑयल मंगवाती थी। यही नहीं, मधु मांटेना के लिए भी जया साहा ने सीबीडी ऑयल मंगवाने की बात मानी। हम आपको बता दें कि सीबीडी ऑयल एक ड्रग है जो भारत में प्रतिबंधित है। श्रद्धा कपूर के ड्रग्स कनेक्शन का सबसे पहला खुलासा पावना डैम के उस बोटमैन ने किया था जिसने एनसीबी के सामने अपना लिखित बयान भेजा था। बोटमैन ने दावा किया था कि एक बार श्रद्धा कपूर सुशांत के साथ पावना डैम पर आई थी। श्रद्धा पावना डैम के पास आपती गवंडे आइलैंड भी गई थी। इस आइलैंड पर सुशांत और उनके दोस्तों की ड्रग पार्टी होती थी। सुशांत सिंह राजपूत की पार्टी में शराब और गांजे का जमकर सेवन होता था। श्रद्धा कपूर भी आइलैंड पर हुई पार्टी में शामिल हुई थी।
Bollywood drugs connection की पड़ताल में रिया चक्रवर्ती से जब नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की टीम ने पूछताछ की थी तो सारा अली खान, रकुल प्रीत सिंह और सिमोन खंबाटा का नाम सामने आया था। लेकिन तहकीकात जब आगे बढ़ी तो श्रद्धा कपूर के ड्रग्स को लेकर चैट सामने आए, नम्रता शिरोडकर का नाम सामने आया। फिलहाल नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की टीम इन अभिनेत्रियों से पूछताछ करने वाली है।
सुशांत सिंह राजपूत केस की ड्रग एंगल से जांच कर रही एनसीबी के हाथ रोजाना एक से बढ़कर एक सबूत लग रहे हैं, नए नए चेहरे सामने आ रहे हैं, लेकिन अभी तो ये ड्रग्स की मायावी दुनिया की छोटी मछलियां हैं। इस खेल के बड़े खिलाड़ी कब एनसीबी के हत्थे चढ़ेंगे, इसका इंतजार है। दिव्येश सिंह और मुस्तफा शेख के साथ अरविंद ओझा, मुंबई, आज तक।
ड्रग्स के मामले में श्रद्धा कपूर को भी समन, एक एक करके ये तमाम बड़े सितारे, इनके चेहरे, अब ये सभी आप सोचिए एक एक करके एनसीबी के अधिकारियों के सामने बैठे होंगे। ड्रग्स पर इनसे सवाल पूछा जाएगा और ड्रग्स पर इनको जवाब देना होगा। अरविंद ओझा हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, आइए आपको सीधे लिए चलते हैं। अरविंद ओझा, मामला बहुत सीरियस हो चुका है।
बिल्कुल सीरियस हो चुका है मामला, लेकिन आपको बताऊं कि ये सात जो नाम सम्मन गए हैं, जिसमें दीपिका पादुकोण है, सारा अली खान है, श्रद्धा कपूर है, सम्मन इनको किया गया। बॉलीवुड में इस कदर हड़कंप है अंजना कि कई बॉलीवुड के सेलिब्रिटीज आ, आ, उनमें धुकधुकी मच गई है और अपने लॉयर से उन्होंने संपर्क करना भी शुरू कर दिया। देखिए, एक ओपन सीक्रेट है, बॉलीवुड सेलिब्रिटीज का ड्रग्स लेना ये एक ओपन सीक्रेट है, लेकिन पर, पहली बार आप ऐसे कह सकते हैं कि बॉलीवुड में ड्रग्स कनेक्शन पर नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का ये सर्जिकल स्ट्राइक है, इसे आप सर्जिकल स्ट्राइक कह सकते हैं, जिसमें दीपिका पादुकोण को सम्मन जा चुका है। सवालों के जवाब देना उनके लिए काफी मुश्किल होगा क्योंकि कम से कम आ, एक ड्रग्स चैट है। और सोचिए, जो हमें सोर्स बता रहे हैं, हमारे सूत्र बता रहे हैं कि सम्मन तो गया है, लेकिन एक दो दिन के अंदर मुंबई में ताबड़तोड़ छापेमारी होगी ड्रग्स पैडलर के लिए। जो इस सर्किल में खासकर जया से तीन दिन की जो पूछताछ हुई है उसमें उन्होंने काफी कुछ खुलासा कर दिया है। तो एक बेस तो तैयार कर ही दिया है सवालों के आ, सवालों की फेहरिस्त का। तो ऐसे में ताबड़तोड़ छापेमारी होगी ड्रग पैडलर की, वो गिरफ्तार होंगे। इधर सम्मन देकर पूछताछ के लिए बुलाया जाएगा। और दीपिका और श्रद्धा, इन दोनों को तो जब चैट दिखाया जाएगा कि देखिए श्रद्धा, जया शाह का ही आपके साथ चैट है, सीबीडी सीबीडी ऑयल आप मंगवा रही थी, जया शाह ने तो कह दिया कि आपको सीबीडी ऑयल भिजवाया था, तो ये क्या चैट सही है? ये सवाल देना बड़ा मुश्किल होगा क्योंकि ना तो वो कर नहीं सकती। दीपिका पादुकोण को दिखाया जाएगा वो व्हाट्सएप चैट, सामने करिश्मा होंगी, दीपिका से पूछा जाएगा ये व्हाट्सएप चैट आप ही का है ना जिसमें आप माल है क्या और तमाम ड्रग्स की बातचीत कर रही थी।
जी
तो ऐसे में दीपिका पादुकोण ना नहीं कर पाएंगी और जैसे ही करिश्मा हाँ कहती है तो ये समझ लीजिए कि मुश्किलें और ज्यादा बढ़ेंगी। तो आने वाले दिनों में इन बॉलीवुड सेलिब्रिटीज की जिनको सम्मन भेजा गया है, इनकी मुश्किलें तो बढ़ेंगी बढ़ेंगी ही बढ़ेंगी अंजना।
बिल्कुल।
लेकिन आज मैं फिर कह दे रहा हूं, जो जो लिस्ट है वो लंबी होने वाली है।
दिव्येश सिंह, विद्या लगातार सुबह से कवर कर रही हैं, उन्होंने अलग अलग जगहों पर जाकर खबरें हम तक पहुंचाई है। आप दोनों के पास मैं आ रही हूं, विद्या बने रहिए हमारे साथ, लेकिन उससे पहले जल्दी से आपको दिखाते हैं जिस तरह से सितारों को ड्रग मुहैया करवाने में उनके मैनेजर्स की भूमिका सामने आ रही है। सवाल उठ रहा है कि ये मैनेजर्स हैं या फिर ड्रग मैनेजर्स हैं। रिया की मैनेजर जया साहा के कबूलनामे में कई मशहूर फिल्मी हस्तियों के नाम इस ड्रग्स कनेक्शन में सामने आए हैं।
बॉलीवुड में ड्रग कनेक्शन पर चौंकाने वाला खुलासा। बॉलीवुड की टैलेंट मैनेजमेंट कंपनी में ड्रग्स लीला। क्वान कंपनी के डायरेक्टर मधु मंटेना से पूछताछ। जया साहा और मधु मंटेना के ड्रग चैट का खुलासा। टैलेंट मैनेजमेंट कंपनी क्वान में क्या चल रहा था? वो कंपनी जो बॉलीवुड के तमाम नामचीन सितारों का मैनेजमेंट देखती है, उस कंपनी पर ड्रग्स का धब्बा लग रहा है। और सवाल ये भी उठ रहे हैं कि क्या क्वान से बॉलीवुड में ड्रग्स का पूरा कार्टेल चल रहा था? अब आपको बताते हैं कि इसका खुलासा कैसे हुआ। तो सुनिए, सुशांत की पड़ताल के दौरान सबसे पहले रिया चक्रवर्ती और जया साहा की ड्रग चैट का खुलासा हुआ था और तभी से रिया और जया साहा से एन सी बी की पूछताछ जारी है। इस पूछताछ के दौरान एन सी बी को जया साहा की कुछ और ड्रग चैट हाथ लगी, जिसमें उन्होंने कई सेलिब्रिटीज के लिए ड्रग्स का इंतजाम किया। पूछताछ में जया साहा ने यह कबूल किया कि उन्होंने कई सेलिब्रिटीज को ड्रग्स मंगाई थी। इसमें मशहूर फिल्म प्रोड्यूसर मधु मेंटेना भी शामिल है। मधु मेंटेना फिल्म उड़ता पंजाब के प्रोड्यूसर हैं। Madhu Mantena talent management company Kwan के डायरेक्टर हैं। बाईस जून दो हज़ार बीस को मधु मंटेना ने जया साहा से गांजा मांगा था। मधु मंटेना बॉलीवुड के बड़े प्रोड्यूसर हैं। मधु की शादी नीना गुप्ता की बेटी मसाबा से हुई थी, लेकिन बाद में दोनों का तलाक हो गया था। एक समय पर वो विकास बहल और अनुराग कश्यप की कंपनी फैंटम फिल्म्स में भी शामिल थे। इस कंपनी ने क्वीन और सुपर थर्टी जैसी सुपरहिट फिल्में प्रोड्यूस की थी। मधु मंटेना की सेलिब्रिटी मैनेजमेंट कंपनी क्वान में भी बड़ी हिस्सेदारी है। क्वान वही कंपनी है जो सुशांत सिंह राजपूत, रिया चक्रवर्ती, दीपिका पादुकोण समेत कई बड़े स्टार्स का पी आर का काम देखती है। जया साहा, श्रुति मोदी और दीपिका की मैनेजर करिश्मा प्रकाश इसी कंपनी की एम्प्लॉई हैं। सुशांत की पूर्व मैनेजर रही दिशा सलियान भी कुछ महीनों तक क्वान की एम्प्लॉई रही हैं। अब एन सी बी ने जया साहा और मधु मंटेना को आमने सामने बिठाकर पूछताछ की है और जया साहा ने यह माना है कि उन्होंने सुशांत सिंह राजपूत, श्रद्धा कपूर, रिया चक्रवर्ती और मधु मंटेना के लिए सी बी डी ऑयल खरीदा था। जया साहा ने यह भी कहा है कि वो खुद भी सी बी डी ऑयल का इस्तेमाल करती रही हैं। बॉलीवुड में ड्रग्स का मायाजाल किस कदर फैला हुआ है, कैसे फिल्म इंडस्ट्री के बड़े बड़े नाम इसमें फंस रहे हैं और उनकी ड्रग्स चैट सामने आ रही हैं। एन सी बी ने नशेड़ी सितारों पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। धड़ाधड़ समन भेजे जा रहे हैं। अरविंद ओझा, मुंबई, आज तक।
विद्या, मैनेजमेंट कंपनीज जो टैलेंट टैलेंट मैनेज करती थी या ड्रग प्रोक्योरमेंट कंपनीज?
जी बिल्कुल अंजना, जैसे कि मुंबई में मौसम कहर ढा रहा है वैसे ही एन सी बी कहर ढा रही है बॉलीवुड के ऊपर। और यही वजह है कि कई सारी चीजें जो पहले लोगों को सिर्फ ऊपर ऊपर पता चलती थी कि ये सिर्फ मैनेजर हैं, पता चलता है अब बाद में जाके कि ये ड्रग मैनेजर्स हैं। और यही वजह है कि इन ये एन सी बी की जो का जो खुलासा है हर एक लेवल पे आप देखिए, वैसे तो सबको पता है कि बॉलीवुड में ड्रग कंजम्पशन होता है, लेकिन कौन मुहैया करा रहा है, कौन दे रहा है, कौन पहुंचा रहा है, ये सब पता चल रहा है अब इस एन सी बी की पूछताछ में। और यही वजह है कि दीपिका के घर के बाहर खड़े हम लोग यही अंदाजा लगा सकते हैं कि अंदर क्या हो रहा होगा। पूरा परिवार जो है इस वक्त काफी ज्यादा परेशान होगा यही सोच सोच के कि आखिर क्या और कैसे करके इस इस पूरे मामले से निपटे। एन सी बी का जो बुलावा आया है उसकी तैयारी जरूर शुरू हो गई है। न दीपिका पादुकोण बोल रही हैं और न ही उनके जो वकील हैं वो फोन उठा रहे हैं। लेकिन बार बार अगर आप देखें तो इस पूरे मसले में एक लीगल ओपिनियन जो कहा जा रहा है कि वो ले रही होंगी, वो जरूर ले रही होंगी, क्योंकि इस पूरे मसले पर उन्हें जब पेश होना है एन सी बी के सामने तो उन्हें बताना होगा एन सी बी को कि आखिर वो जो चैट सामने आया है उसका क्या मतलब है, और अगर उन्होंने वाकई अगर उन्होंने ड्रग्स मुहैया कराए थे तो वो किसके लिए कराए थे, खुद के लिए कराए थे या किसी और के लिए। जैसा रिया के केस में हमने देखा, रिया ने माना कि हमने प्रोक्योर किया है, ड्रग लिया है, लेकिन मैंने अपने लिए नहीं लिया है, सुशांत के लिए लिया है, ऐसा रिया का दावा था। अब देखना होगा कि दीपिका जी का भी क्या बात होगा।
बहुत दिलचस्प है और यहां से आगे बातें पहुंचेंगी, कहां तक जाएंगी इस सब पर नजर आएगी। रकुलप्रीत इस बीच आपको बता दें, आ, कल पूछताछ उनसे होने वाली है और खबर यह आ रही है कि वो मुंबई पहुंची हैं। रकुलप्रीत जो तमाम एक्ट्रेसेस हैं उनमें से एक नाम रकुलप्रीत सिंह का भी है और वो मुंबई पहुंची हैं, उनसे पूछताछ होगी। इससे पहले याद रखिए, चाहे वो सारा अली खान हो, श्रद्धा कपूर हो, दोनों के घर पर एन सी बी के अधिकारियों ने जाकर नोटिस दिया है। कल एन सी बी रकुलप्रीत से पूछताछ करेगी। ये तस्वीरें आएंगी, देखिए ये तमाम स्टार्स की, एक्टर्स की जो पूछताछ के लिए पहुंचने वाली हैं। अब आइए आपको दिखाते हैं, जांच शुरू हुई थी सुशांत सिंह राजपूत की मौत से। सी बी आई, ई डी के बाद एन सी बी ने जांच शुरू कर दी। एन सी बी की जांच में अभी तक ये तमाम ड्रग कनेक्शन, ये पूरा सिंडिकेट मुंबई का सामने आ रहा है।
बॉलीवुड तो बॉलीवुड, टीवी में भी फैला सफेद जहर। छोटे पर्दे के सितारे भी ड्रग्स ले, ड्रग्स मंडली में टीवी के स्टार भी जुड़। सुशांत केस में जिस दिन से ड्रग्स कनेक्शन का खुलासा हुआ है, चेन जुड़ती ही चली जा रही है और अब ड्रग्स कनेक्शन में टीवी स्टार के नाम भी आ गए हैं। जी हां, एन सी बी ने टीवी एक्ट्रेस अबिगेल पांडे और डांसर सनम जौहर को पूछताछ के लिए बुलाया है।
खबरें हैं कि एनसीबी को अबिगेल और सनम के खिलाफ पुख्ता सबूत मिले थे और उनके घर पर भी एनसीबी की एक टीम ने रेड की है। हम आपको बता दें कि aajtak को दिए इंटरव्यू में अभिनेत्री अक्षरा सिंह ने भी टीवी में चल रही नशेबाजी का खुलासा किया था।
जब मैं सीरियल कर रही थी उस दौरान मैंने uh, काफी सारे लोगों को ड्रग्स लेते देखा भी था, लेकिन uh, कभी उस उस जगह जाने का जी नहीं हुआ। हर हर लोग ऑफर करते हैं वहां पे छोटे छोटे एक्टर्स को, अपकमिंग्स को कि आ, अरे यार, और वैसे भी आप यूपी बिहार से अगर आते हैं तो आपको बहुत ही हेय दृष्टि से देखा जाता है बॉम्बे में। तो आ, ये लोग ऑफर करते हैं और फिर अगर आप ना कर दें तो आपको मतलब उस गैंग से आपको एकदम ही दूर कर देंगे, हाय हेलो भी नहीं करेंगे, जस्ट because कि आप हमारे साथ सो कॉल रहने लायक नहीं हो।
आप कह रही थी आप सीरियल में काम कर रही थी तब आपने देखा, तो ये टेलीविजन इंडस्ट्री में भी है। टेलीविजन मतलब ये पूरे
जी, ये टेलीविजन इंडस्ट्री में भी है मैम।
अबिगेल और सनम नच बलिए एट में कपल के तौर पर नजर आए थे। दोनों शो के फर्स्ट रनर अप थे। शो में दोनों की केमिस्ट्री फैंस को काफी पसंद आई थी। अबिगेल और सनम दोनों लंबे समय से रिलेशनशिप, उनका इंस्टाग्राम इस बात का सबूत है कि दोनों के रिश्ते काफी अच्छे तरीके से चल रहे हैं। उनके बीच की बॉन्डिंग फैंस को काफी पसंद आती है। दोनों शादी करने की प्लानिंग भी कर रहे हैं। नच बलिए नाइन में सनम जौहर ने मधुरिमा तुली और आदित्य विशाल सिंह को कोरियोग्राफ किया था। वहीं अबिगेल पांडे की बात करें तो उन्हें शो हमसे है लाइफ के लिए जाना जाता है। इस शो से उन्हें पहचान मिली थी। इसके अलावा वो क्या दिल में है और जिंदगी विंस में नजर आई थी। अबिगेल पांडे मुंबई से है। वो डांस रियलिटी शो कौन जीतेगा बॉलीवुड का टिकट और नचले विद सरोज खान में भी दिखी थी। अबिगेल का डांस भी फैंस काफी पसंद करते हैं। दो हज़ार सोलह में अबिगेल सौभाग्य लक्ष्मी, दो हज़ार अठारह में सिलसिला बदलते रिश्तों का और दो हज़ार उन्नीस में शक्ति अस्तित्व के एहसास में दिखी। वो सावधान इंडिया में भी कई बार रोल करती दिख चुकी है। गोवा से अशोक सिंघल और मुंबई से अरविंद ओझा के साथ आज तक ब्यूरो।
जो इसे जानबूझकर पीछा बता रहे हैं कुछ सितारों का, उनके लिए ये सच्चाई देखनी बहुत जरूरी है। अक्षरा सिंह, हर्षिता कश्यप, दिवेश, दो एक्ट्रेसेस मेरे साथ आई थी मुंबई से हल्ला बोल में। दोनों ने मुझे कहा कि मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है और हमें साइडलाइन कर दिया जाता है क्योंकि हम उस कोजी ड्रग सर्कल में घुसने को तैयार नहीं होते हैं। माना जाता है आप क्लासी और फैशनेबल और आगे बढ़ने का रास्ता ये ड्रग्स के कोजी सर्कल में घुसकर ही निकलता है। दिवेश,
अंजना, आपको बता दें कि एबिगेल और सनम से आज पूछताछ की गई और आ, अभी इस शो पर एक खुलासा करना चाहेंगे। अभी अभी हमें ये जानकारी मिली है कि दोनों के घर पर जो आज सुबह एन सी बी की रेड हुई थी उसमें छोटी मात्रा में गांजा उनके घर से बरामद किया गया है और इसी वजह से उन्हें फिर समन किया गया, उनसे पूछताछ की गई और कल उन्हें फिर बुलाया जा सकता है और कल उनका स्टेटमेंट फिर से रिकॉर्ड किया जाएगा, जिसके बाद एन सी बी तय करेगी कि क्या एक्शन लेना है।
क्या लाइफ इनकी चल रही है दिवेश, दिवेश दिवेश, बड़ी खबर आप बता रहे हैं, क्या लाइफ इनकी चल रही है? मतलब हर तरफ हर चैनल पर बड़े बड़े स्टार्स चंगुल में आ रहे हैं, चपेट लपेटे में आ रहे हैं, फिर भी डर नहीं है, फिर भी घर पे इन्होंने अपनी जो भी गांजा आप बता रहे हैं या जो भी है अभी भी रखा हुआ है आराम से।
जी बिल्कुल अंजना, और इसी वजह से आगे इनका स्टेटमेंट जब रिकॉर्ड किया जाएगा कल फिर से, उसके बाद क्या कोर्स ऑफ एक्शन है वो एन सी बी के जॉइंट डायरेक्टर हैं यहाँ पर समीर वानखेड़े, वो डिसाइड करेंगे। हमसे खास बातचीत में उन्होंने ये बताया है कि दोनों के ही संपर्क अनुज केशवानी जो कि एक नामचीन ड्रग पेडलर है, बांद्रा में रहता है, उसके घर से काफ़ी ड्रग्स भी बरामद किए थे और उसी के डिटेल्स में, उसी के सी डी आर से बहुत सारे लोगों के नाम सामने आए, बहुत सारे ड्रग नेटवर्क में जो पेडलर्स हैं उनके नाम सामने आए और करीब दस से बारह लोगों को उसके बाद अरेस्ट किया गया। और उसी सिलसिले में आज सनम और एबिगेल के घर पर भी रेड की गई जिसमें ये ड्रग बरामद हुआ है, उसे सीज कर लिया गया है और उसी की वजह से आज उनसे पूछताछ की गई। कल उन्हें फिर बुलाया गया है, कल वो फिर यहाँ पर हाजिर होंगे नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के दफ्तर में, जिसके बाद एन सी बी डिसाइड करेगी किस तरीके का एक्शन उन पर लिया जाएगा। ये देखा जाएगा कि आगे जो वो ड्रग्स मुहैया करा रहे थे या खरीद रहे थे उसे वो आगे कहीं पास कर रहे थे या खुद कंज्यूम कर रहे थे, इस बारे में डिटेल में जानकारी ली जाएगी और उसके बाद हो सकता है कि उन पर भी केस दर्ज किया जाए।
बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। हमारे तमाम रिपोर्टर्स मुंबई के हर कोने में और अशोक सिंघल तो गोवा में, सभी डटे हुए हैं। हर खबर हर तस्वीर आप तक हम पहुंचाएंगे, लगातार नॉन स्टॉप कवरेज। और आने वाले दो तीन दिन तो जबरदस्त तरीके से इसकी कवरेज होगी, क्योंकि माना जा रहा है कल रकुलप्रीत जाएंगे एन सी बी दफ्तर में पूछताछ के लिए, एन सी बी उनसे पूछताछ करेगी, सारा अली खान, श्रद्धा कपूर, और पच्चीस को यानी परसों तो दीपिका पादुकोण को जाना है। देखते रहिए aaj tak. नमस्कार, मैं हूं Anjana Om Kashyap. हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए aaj tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।